आप लोग बुताओ कि आप लोग कैसे हो मेरे फ्लावर्स लोग अच्छे है ना अच्छा वेरी गूट मैं कौन हूँ जल्दी से बता दू यस आप लोगों के अंत्रम है ना अच्छा सो फ्लावर्स आज हम क्या करने वाले है ओके मैं आपको बताती हूँ आज ना हम हिंदी स्वर के एक अक्षर लिखन अभ्यास करेंगे यानी प्रैक्टीस करेंगे हाँ कौनसी अक्षर आपको बता है रुको मैं आप लोगों दिखाती हूँ ये देखो कौनसी अक्षर है ये बताओ मुझे री है है ना वेरी गूट यही अक्षर आज हम लिखना प्रैक्टीस करेंगे अच्छा इसके लिए तो my practice book चाहिए होगा है ना ये देखो my practice book ये book जल्दी से लेया और साथ में क्या-क्या ले आना पड़ेगा एक pencil और एक eraser है ना जाओ जल्दी से लेयाओ flowers अच्छा ले आए हो very good अभी इस book के page number 7171 open कर लो which number is this मेरे साथ बोलो एक बार 7171 right very good अच्छा अभी इस activity स्टार्ट करने से पहले मुझे बताओ की री से क्या-क्या होते है आपको बता है री से रिशी होते है मैंने आपको बताई थी ना इससे पहले हाँ चलो और एक बार मेरे साथ बोलो री से रिशी होते है है ना हाँ और भी बहुत सारे वर्थ होते है अच्छा चलो अभी हम लोग activity स्टार्ट करते है अप लोग तयार हो थी आपको लोग activity स्टार्ट करने के लिए यानि शूरू करने के लिए ओके वे चले flowers शूरू करते है सो माइडर फ्लोर्स अभी बताओ ये कौन सी अक्षर है री है है ना देखा ना यहाँ पर कितना सारा री है है ना अच्छा अब हम क्या करेंगे इस अक्षर को यहाँ पर लिगना प्रैक्टिस करेंगे चलो सबसे पहले हम फिंगर से ट्रेस कर ले कैसे सबसे पहले एक खरी रेखा है ना फिर यहां से एक तिर्ची रेखा निकालेंगे खरी रेखा के साथ जोर देंगे फिर यहां से और एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालेंगे है ना फिर यहां से एक रेखा को ऐसे उठा कर ऐसे घुमा देंगे फिर और एक बर ऐसे घुमा है ना, ओके flowers, सो अभी चलो सब pencil लेलो मेरे तरह, pencil लेा ना, ओके, कैसे लिखेंगे हम, देखो, मेरे साथ सबी लिखो, आप लोग जानते हो कैसे लिखना है, ओके चलो, सबसे पहले एक क्या, एक खरी रेखा निकालेंगे, है ना, फिर यहां से एक तीरची रेखा निकालके, एक खरी रेखा के साथ जोर देंगे फिर यहाँ से और एक खरी रेखा ऐसे निकालेंगे फिर यहाँ से एक रेखा को ऐसे उठा कर ऐसे घुमा देंगे फिर और एक बार ऐसे करके घुमा देंगे फिर क्या मात्रा दे देंगे सो यह हमने क्या लिखा चलो यहाँ पर भी लिखते हैं सबसे पहले एक एक खरी रेखा निकालेंगे है ना फिर यहाँ से एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालेंगे और एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालेंगे फिर यहाँ से एक रेखा ऐसे उठा कर फिर ऐसे करके ऐसे घुमा देंगे फिर मात्रा दे देंगे, है ना, सभी लिखो मेरे जैसा, ओके, अब यहाँ पर भी हम लिखेंगे, सेम तरीके से, सबसे पहले खरी रेखा निकालेंगे, फिर एक तिर्ची रेखा निकालेंगे, फिर और एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालेंगे, फिर यहाँ से एक रेखा ऐसे करके ऐसे घुमा कर फिर ऐसे घुमा देंगे और मात्रा देंगे है ना, देखा ना मैं तो बहुत अच्छे से लिख रही हूँ, मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है, आप लोग भी मेरे जैसा जल्दी से लिख लो, बहुत धीरे और स्लोली स्लोली हमें लिखना है, नहीं तो बहार निकल जाएगा लाइन से है ना ओके, देखा ना मैंने तो लिख ली, ऐसे करके मैं सभी री को लिख लूँगी, ठीक है देखा ना, फिर क्या ऐसे तिर्ची रेखा निकालके और एक तिर्ची रिखा निकालेंगे फिर यहां से एक रेखा को ऐसे करके ऐसे घुमा कर ऐसे घुमा देंगे फिर मात्रा दे देंगे देखा ना, कितनाँ इजी है आप लोग तो लिख सकते हो, मेरे साथ जल्दी से लेखो एक खरी रेखा निकालेंगे फिर ऐसे एक तिर्ची रेखा निकालके खरी रेखा के साथ जोर देंगे फिर यहां से और एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालेंगे फिर यहां से एक रेखा ऐसे करके इसे ऐसे घुमा देंगे फिर ऐसे घुमा देंगे फिर मात्रा दे देंगे, देखा ना, लोग फ्लावर्स आप लोग भी जल्दी से मेरी जैसा लिख लो, कितना इजी है ना लिखने में, देखा ना मैं तो बहुत सारे रिलिक चुकी हूँ अभी तक है ना, आप लोग भी जल्दी से लिख लो, देखा ये भी लिख ली मैंने, चलो आप भी लिखो कैसे एक खरी रेखा निकालना है हमको है ना फिर यहाँ से एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालके खरी रेखा के साथ जोर दिया है मैंने देखा ना फिर यहाँ से और एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालेंगे फिर ऐसे एक रिखा को निकाल के फिर ऐसे गुमा कर और एक बार गुमा देंगे और मात्रा दे देंगे ऐसे ही तो री लिखते हैं है ना लोग फ्लावर्स जल्दी से आप लोग खतम करो मेरे साथ कैसे एक खरी रिखा निकालेंगे फिर एक तिर्ची रिखा फिर ऐसे फिर ऐसे करके एक रिखा निकालेंगे फिर इसे गुमा देंगे और एक बार गुमा देंगे फिर मात्रा दे देंगे सो हम कौन सी अक्षर लिख रहे है भी मेरे साथ बोलो री और री से क्या होता है री शी होता है है ना ओके देखो flowers मैंने लिख ली और कुछ बाकी है मेरे फिर तो मेरी खतम हो जाएगी देखा ना कितना easy है री लिखना लो flowers बहुत अच्छे हो रहा है दीरे दीरे आप लोग मेरे जैसा लिख लो एक खरी रेखा निकालना है हमें फिर ऐसे एक तिर्ची रेखा निकालके खरी रेखा के साथ जोर देंगे फिर यहाँ से और एक तिर्ची रेखा निकालेंगे यहाँ से एक रेखा निकालके इसे गुमा देंगे और एक बार गुमा देंगे फिर यहां से मात्रा दे देंगे So flowers देखो मैंने तो बहुत सारे री लिख लिया है है ना अभी यहां पर भी आप लोग सेम तरीके से सभी री को जल्दी से लिख लो बहुत अच्छे हो रहा है flowers धीरे धीरे स्लोली स्लोली आप लोग यहां पर भी सभी री को लिख लो ठीक है चलो flowers So my dear flowers आज हमने कौन से अक्षर लिखना प्रैक्टिस किया है यानि अभ्यस किया है बताओ मुझे Yes, री है ना अभी आप लोगों को क्या करना है घर्द में तो अच्छे से प्रैक्टिस करना है है ना नहीं तो कैसे याद रहेगा री कैसे लिखते है है ना ओके याद रहेगा ना ओके flowers So अभी क्या करना है ममी या फिर पापा को बोलना है इस activity शिक्के एक फोटो Google Classroom में सब्मिट कर देने के लिए ठीक है चलो flowers Our class is over flowers ओके चलो ते कर दो जो भी कर दो जा घ्लोवेश आए जाहे